नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको अपना चैनल raj_teach में। दोस्तों, हम लोग देखेंगे बिहार अमीन भर्ती 2021 के बारे में कि रिजल्ट कब तक आएगा, क्यों रिजल्ट में देरी हो रहा है और डॉक्यूमेंट कैसे तैयार रखेंगे ये भी देखेंगे। तो हम लोग देखेंगे रिजल्ट कब तक आएगा ये ऑफिशियल वेबसाइट से। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि जब तक ले बिहार अमीन भर्ती प्रक्रिया पूरी नहीं हो जाती है तब तक हम आपका हर तरह से मदद करते रहेंगे। अगर आपको किसी भी प्रकार का क्वेश्चन पूछना है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। दोस्तों, हम बिहार रिलेटेड कोई भी भर्ती की जानकारी पहले देते हैं और ऑफलाइन भर्ती की भी जानकारी हमारे चैनल के द्वारा मिलता है, तो इसलिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। अभी एक वैकेंसी आने वाला है, ये सरकारी स्कूल में क्लर्क और टीचर का, तो वो भी अब तुरंत ही उसका फॉर्म भराएगा, तो उसको हम भी अभी बताएंगे उसके बारे में भी। तो अब देखते हैं कि ये अमीन का क्यों देरी हो रहा है और कब रिजल्ट आएगा। तो चलते हैं इसके लिए ऑफिशियल वेबसाइट पर, अमीन का अमीन का ऑफिशियल वेबसाइट पर चलते हैं और देखते हैं कब तक रिजल्ट आएगा। तो देखिए यहाँ पर आ गए B C E C B Amin result. Search करने पर आपको ये पेज खुल जाएगा। इसमें ये बताया जाएगा कि आपका रिजल्ट कब से आएगा। तो आपका रिजल्ट जो है अमीन का, जिसका एग्ज़ाम टेंथ और ट्वेल्थ अगस्त के बीच हुआ था, इसका रिजल्ट जो है, रिजल्ट डेट जो रिलीज डेट है सितंबर 2021 दिया है। तो सितंबर 2021, तो सितंबर के लगभग में इसी मंथ में आपका रिजल्ट एकदम श्योर है कि आ जाएगा। इस मंथ में आपका श्योरली रिजल्ट आ जाएगा। और जैसे ही अभी तो रिजल्ट आया हुआ नहीं है, लेकिन हमको जहाँ तक उम्मीद है कि 20 तारीख तक आपका रिजल्ट आ जाएगा। और जैसे ही रिजल्ट आएगा सबसे पहले हम आपको सूचना दे देंगे। अब देखते हैं आगे इसके बारे में। अब देखेंगे कि क्यों देरी हो रहा है रिजल्ट में। तो देरी इसलिए हो रहा है कि जब बिहार अमीन ने आंसर की दिया था और आंसर की देने के बाद में बाद में जो क्वेश्चन पर ऑब्जेक्शन लगाने के लिए समय दिया था, तो आप लोगों ने क्वेश्चन पर जो लोगों ने ऑब्जेक्शन लगाया है और वहाँ पर से जो फिर से चेक करके आपको रिजल्ट देगा, तो उसी के वजह से देरी हो रहा है, वरना अभी तक रिजल्ट रिलीज हो गया होता। तो अब देखते हैं कि डॉक्यूमेंट्स के बारे में। तो डॉक्यूमेंट्स हम बताए थे आपको कि जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स गलती है उसे सुधरवा ले जितना जल्दी हो सके, नहीं तो फिर इंटरव्यू या डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय, इंटरव्यू तो वैसे नहीं होगा, लेकिन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय ही एक छोटा सा एक छोटा सा इंटरव्यू होगा।
डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन डीवी के समय, डीवी के समय तो आप लोग अपना डॉक्यूमेंट टच रखिए अच्छा से। डॉक्यूमेंट जो है आप जो भी गलती होगा उसको सुधरवा लीजिएगा, और ताकि आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में किसी प्रकार का दिक्कत ना हो। धन्यवाद और मिलते हैं हम नेक्स्ट Video में। अगर आपको किसी प्रकार का दिक्कत है तो आप हमें कमेंट कर दीजिएगा, हम कोशिश करेंगे कि आपका हर कमेंट का जवाब दें। धन्यवाद।